Hello friends, I am Apruti, welcome back to our channel plantss space. आज हम आपसे अमेरिलिस लिली के बारे में बात करेंगे, लेकिन साथ ही आपसे फुटबॉल लिली, रजनीगंधा यानी ट्यूबरोज, रेन लिली, इनके बारे में भी कुछ बातें शेयर करेंगे। सबसे पहले ये हमारा अमेरिलिस लिली के प्लांट्स हैं, जो कि ये हमने वेस्ट ग्रो बैग में लगाए हुए हैं। जो आटा बैग होता है उसमें एक्स्ट्रा बल्ब जो थे वो लगा दिए थे और ये इसी में ही लगे हुए हैं। इस बार हमने इसको रिपोर्ट नहीं किया। और ये देखिए, बंदरों ने आते के साथ इसका पहला नुकसान तो कर दिया, लेकिन एक फ्लावर स्पाइक इसमें ठीक थी, लेकिन कब नुकसान कर गए पता ही नहीं चला। तो बहुत ध्यान रखना पड़ता है, ऐसे ही गार्डनिंग नहीं होती है और ख़ास तौर से जिनके यहाँ बंदर होते हैं उनको तो थोड़ा ज़्यादा ध्यान रखना होता है। कुछ दिन पहले हमने आपसे एक वीडियो शेयर की थी जिसमें हमने बताया था कि कुछ बल्ब को हमने लगाया है दोबारा से गमले में, यानी रीग्रो किया है, और कुछ को नहीं कर पाए क्योंकि थोड़ा Late हो गए थे। तो जिन जिन में पत्तियां दिखाई दे रही हैं उसको हमने रीग्रो नहीं किया और ये ऐसे ही गमले में लगे हुए हैं, और जिनमें पत्तियाँ नहीं हैं वो सभी हमने रीग्रो किए हैं। अब देखिए, एक ही बल्ब में दो फ्लावर स्पाइक आई, तो काफ़ी व्यूअर्स पूछते हैं कि क्या एक ही बल्ब में दो फ्लावर स्पाइक आ सकती हैं? तो ऐसा पॉसिबल है, अगर बल्ब हेल्दी है तो उसमें दो फ्लावर स्पाइक आ सकती हैं। अब देखिए, सभी बल्ब में आपको फ्लावर स्पाइक देखने के लिए मिल जाएंगी, लेकिन अभी भी कुछ बल्ब ऐसे हैं जिनमें अभी फ्लावर स्पाइक भी नहीं आई है, पत्तियां भी नहीं आई हैं। तो ये नॉर्मल बात है, इसको लेकर आप परेशान बिल्कुल ना हो। तो अब देखिए, धीरे धीरे इसके फ्लावर्स खिलते जा रहे हैं। Amaryllis Lily को मार्च लिली भी कहते हैं, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि ये मार्च में खिले। हमारे यहाँ पर ये मोस्टली अप्रैल के फर्स्ट वीक में खिलती है और कहीं कहीं पर मार्च में भी फूल आ जाते हैं और कहीं कहीं पर मई तक जाकर भी ये फूल देता है। तो ये भी नॉर्मल बात है, इसको लेकर भी परेशान नहीं होना, कभी भी आपका plant फ्लावर दे सकता है। अब इसमें सीड भी बनते हैं, इसके बारे में एक वीडियो हमने ऑलरेडी शेयर की हुई है। इन्हीं फूलों को सूखने के बाद सीड पॉड तैयार होता है। हर plant में सीड्स नहीं बनते हैं, जो बल्ब मैच्योर होगा उसी में ही सीड्स बनेंगे हेल्दी बल्ब में। तो अभी देखिए, ये सारे Flowers धीरे धीरे खिलते जा रहे हैं। तो हर रोज़ वीडियो इसलिए भी शूट करनी पड़ती है, किसी दिन एक plant में Flowers आते हैं, किसी दिन दूसरे, लेकिन ये दो तीन दिन बने रहते हैं ऐसे ही। और इस plant को आप जब फ्लावरिंग शुरू हो तो आप घर में भी रख सकते हैं डेकोरेशन पर्पज़ से, लेकिन जब ये फूल ख़त्म हो जाए फिर वापस से आप plant को धूप में शिफ्ट कर दीजिए। मुझे कहीं जाना था और ये Plants मैं घर में रख के गई थी और देखिए जहाँ से इसको रोशनी मिली उधर की तरफ ही फ्लावर स्पाइक मुड़ गई। तो यही plant की एक आदत होती है कि जहाँ उसको धूप मिलती है वो उधर की तरफ ही ग्रोथ करता जाता है, रोशनी हो धूप हो। तो ये सभी Plants मैंने अंदर रखे हुए थे क्योंकि अगर इनको बाहर छोड़कर जाते तो बंदर एक भी plant एक भी फ्लावर स्पाइक नहीं रहने देते। और जब हम वापस आए थे तो बहुत सारा नुकसान हमें बाहर गार्डन में भी या एंट्रेंस पे जो ढाक का पेड़ लगा हुआ है वहाँ पर बहुत नुकसान किया। एक फर्न का पेड़ था, पौधा था, वो पूरा बेकार कर दिया। तो वो हमने शूट नहीं किया क्योंकि ये तो नॉर्मल बात है। तो फिर से हमने इसको बाहर ऊपर रख दिया क्योंकि घर में इसलिए नहीं रखा, वीडियो शूट करनी होती है और फिर क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं आ पाती है। घर में रोशनी जो नेचुरल लाइट में आपको फ्लावर का कलर दिखेगा उसकी क्वालिटी होगी, वो घर के अंदर जो लाइट होती है उसमें वो बात नहीं आ पाती, इसीलिए वापस से इनको हमने टेरेस गार्डन में ही रख दिया। तो अब धीरे धीरे इसमें और भी फ्लावर्स खिलते जा रहे हैं। एक फ्लावर स्पाइक पे दो, तीन, चार या पाँच फूल तक आ सकते हैं, ये डिपेंड करता है बल्ब कितना हेल्दी है। बहुत से बल्ब में दो फ्लावर स्पाइक आई हैं, तो ये हेल्दी बल्ब की निशानी है। बहुत से बल्ब में दो फ्लावर स्पाइक देखिए हेल्दी हैं, ऐसा नहीं है कि छोटे मोटे फूल खिलें, बिल्कुल अच्छी फ्लावर स्पाइक बनी है और फूल भी वही है, नेचुरल साइज़ है, नॉर्मल साइज़ है। तो ये वाली जो है ये थर्ड वैरायटी है। एक वैरायटी बड़ा वाला लाल फूल है, यानी रेड कलर का बड़ा अमेरिलिस फ्लावर, सेकंड वाला क्रीम कलर का शेडेड फ्लावर है और थर्ड वैरायटी ये थोड़ा ऑरेंज नहीं कह सकते हैं इसको, ये थोड़ा लाइट रेड कलर ही है। तो ये थर्ड वैरायटी है जो कि इसका फ्लावर थोड़ा छोटा है। तो तीन वैरायटी तो हमारे पास ये हो गई। फोर्थ वैरायटी जो है वो अभी इसका फ्लावर नहीं खिला है, बारबाडोस लिली है वो वो लाइट ऑरेंज कलर की कुछ कुछ पीच कलर का उसका शेड होता है, तो वो मुझे बहुत अच्छी लगती है। उसके फ्लावर्स भी, उसके बारे में अलग से एक वीडियो शेयर की थी, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो चेक कर सकते हैं। ये सिंगल पेटल वाली अमेरिलिस लिली है, इसमें डबल पेटल वाली अमेरिलिस भी आती है जिसमें रेड कलर, वाइट कलर, बहुत से कलर्स आते हैं। तो मिलता है वो बल्ब तो ज़रूर हम उसको मंगवाएंगे, आपसे शेयर करेंगे। तो फिलहाल जो भी आप ये हरे हरे पौधे देख रहे हैं इनको हमने रीग्रो नहीं किया है। जो पत्तियां बनी हुई हैं ये ऐसे के ऐसे plant बहुत टाइम से इसी ग्रो बैग में लगे हुए हैं। और ये वेस्ट आटा बैग है, जगह आप देख सकते हैं कितना छोटा सा आटा बैग में हमने इसको लगाया था। ये एक्स्ट्रा बल्ब थे जो भी आटा बैग में लगे हुए थे, लेकिन अब ये हेल्दी बल्ब बन चुके हैं और सभी बहुत अच्छे Flowers दे रहे हैं। इसमें सिक्स इंचेस से लेकर एट इंचेस से लेकर टेन इंचेस और ट्वेल्व इंचेस में हमने इनको लगाया हुआ है गमलों में। अब ये है वो बारबाडोस लिली जिसमें देखिए इसमें आपको पत्तियां नहीं नजर आएंगी, लेकिन इसमें फ्लावर स्पाइक आनी शुरू हो गई है। और इस वाले को भी हमने रीग्रो नहीं किया, इसमें जैसा ये था वैसा ही है और इसमें भी सभी में Flowers आने लगे हैं। ये हमारी जो अभी क्रीम कलर का हमने फ्लावर दिखाया ये वही है, इसको हमने रीग्रो किया था। तो तीनों अलग अलग हैं इसके बल्ब। इसमें से बेबी बल्ब बहुत सारे निकले थे जिनको हमने शिफ्ट कर दिया क्रेट में, वो भी आगे आगे आपको दिखाएंगे। और सभी में कली बन रही हैं, किसी में थोड़ा Late Flowers आएंगे, किसी में थोड़ा जल्दी आ जाएंगे, लेकिन सब में फूल आएंगे अगर बल्ब हेल्दी हैं, मैच्योर हैं तो। ये जब मैं ट्वेल्थ में थी तब मैं अपने स्कूल से इस plant को लेकर आई थी और देखिए इतने साल हो गए हैं तब से ये मेरे पास लगातार बना हुआ है, जबकि मेरी और भी फ्रेंड्स थी वो भी लेकर आई थी, लेकिन उनके यहाँ ये plant नहीं है, सिर्फ मेरे पास ही ये plant अब तक बना हुआ है। ये बल्ब से ग्रो किए जाते हैं और लगातार मल्टीप्लाई होते हैं। बेबी Plants बहुत सारे इसमें बन जाते हैं, बेबी बल्ब, तो उनको भी आप बाहर अलग करके फरवरी में अलग कर लीजिए या सर्दियों में अलग कर लीजिए और फिर उसको अगर आप अलग से ग्रो करते हैं एक साल में वो हेल्दी हो जाएंगे और वो सभी आपको Flowers देना शुरू कर देंगे। ये जब आप ज़मीन में लगाते हैं पूरा लाइन से अगर आप लगाएंगे इतने प्यारे लगते हैं। इस plant को नमी हल्की चाहिए, बहुत ज़्यादा नमी पसंद नहीं है, नहीं तो बल्ब गल जाते हैं, इसीलिए मिट्टी जब बनाते हैं तो अच्छी बनाइए।
मिट्टी अगर हार्ड हो तो उसमें थोड़ा रेत मिला दीजिए, वेल ड्रेन सॉइल बन जाती है, बल्ब भी नहीं गलते हैं। फर्टिलाइज़र बहुत ज़्यादा नहीं देना पड़ता, साल में एक दो बार फर्टिलाइज़र दे देंगे, उसी में ही बहुत अच्छी ग्रोथ कर जाता है और बहुत अच्छे Flowers देता है। इनको रीग्रो करने का जो सही समय है, वैसे तो सर्दियों में आप इसको निकाल कर रख सकते हैं, सेव कर सकते हैं, लेकिन रीग्रो करना है तो वो जो समय है वो फरवरी का बेस्ट टाइम है, क्योंकि मार्च से इसमें ग्रोथ स्टार्ट हो जाती है। अलग अलग जगह पर ये अलग अलग तरह से Flowers देता है, कहीं कहीं पर मार्च में भी ये Flowers दे देता है। तो फरवरी में plant तैयार कर लीजिए और ग्रोथ नहीं हो रही है थोड़ा थोड़ा पेशेंस रखिए, वेट कीजिए, जल्दी ही उसमें ग्रोथ हो जाती है। अब देखिए एक बल्ब उसमें अभी ना तो पत्तियाँ हैं ना फूल हैं, तो थोड़ा सा पेशेंस तो रखना ही पड़ेगा। ये एक हेल्दी बल्ब है जिसको मेन बल्ब में फ्लावर आए हैं, लेकिन ये जो बेबी बल्ब है ये अभी मैच्योर नहीं है तो इसमें Flowers नहीं आए हैं। फ्लावरिंग के टाइम आप plant को घर में रख सकते हैं डेकोरेशन के लिए, लेकिन इस plant को सनलाइट रिक्वायर्ड है। अगर आपको plant को अच्छी ग्रोथ करानी है, बल्ब हेल्दी रहे, तो कोशिश कीजिए जब फूल ना भी हो तो भी plant को ऐसी जगह रखिए जहां दो तीन घंटे की सीधी धूप मिल जाए, तो plant और अच्छी ग्रोथ करेंगे। अभी देखिए इस वाले बल्ब में हमें फ्लावर स्पाइक नहीं मिली, लेकिन हो सकता है थोड़े दिन बाद आ जाए, तो थोड़ा वेट करेंगे। इन बल्ब को ऑनलाइन लेना है तो आप जनवरी में मंगवा सकते हैं, नर्सरी से लेना है कभी भी ले सकते हैं, लेकिन ग्रो करने का सही टाइम फरवरी है। और क्रेट में जो हमने एक्स्ट्रा बल्ब लगाए थे बेबी बल्ब, उन सभी में भी ग्रोथ स्टार्ट हो गई है और जल्दी ही और हरे भरे हो जाएंगे। फुटबॉल लिली, रजनीगंधा यानी ट्यूबरोज, उसके बारे में काफ़ी कमेंट्स आ रहे हैं कि अभी ग्रोथ नहीं हुई है, तो उसके लिए थोड़ा वेट कीजिए, मई तक भी उसमें ग्रोथ हो जाती है। और रेन लिली में तो ग्रोथ हो चुकी है, अगर फिर भी ग्रोथ नहीं हो रही है तो आप पानी हल्का दीजिए, क्योंकि बल्ब वाले plant में अगर आप ज़्यादा पानी देते हैं तो वो ग्रोथ नहीं कर पाते हैं। बल्ब वाले Plants में कम से कम पानी दीजिए, यानी बहुत ही हल्की नमी रहे तो वो सही रहते हैं और अच्छा रिजल्ट उसमें मिल जाता है। तो फ्लावरिंग कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताइएगा। Thank you.